Yes, hello people, I believe you're doing great and I welcome and appreciate your presence in Cuckoo's Study Lab.
References की प्लेलिस्ट में आज जिस बुक को हम कंसिडर कर रहे हैं उसका टाइटल है Pakistan A New History, authored by Ian Talbot. Ian Talbot अपनी इस बुक में ब्रॉड रेंजिंग एरियाज को टच करते हैं vis-a-vis Pakistan. अगर उनमें चंद एरियाज को कंसिडर कर ले जिन पर हम आज बात करेंगे, उनमें फर्स्ट है Pakistan की ज्योग्राफी या लोकेशन की बात करते हैं इसमें कि कैसे Pakistan की जो एक मच डाउटेड जो एक लोकेशन है जिसको हम कहते हैं स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, उससे Pakistan बेनिफिट क्यों एक्वायर और अटेन नहीं कर सका। अगर आगे बात कर लें तो इसी बुक में Ian Talbot बात करते हैं कि साउथ एशिया का जो एक रीजनल सिक्योरिटी इन्वायरमेंट है, जिसको मैंने काफ़ी अपने लेक्चर्स में बात की है जिसके बारे में, उस इन्वायरमेंट की वजह से Pakistan में जो डेमोक्रेटिक एवोल्यूशन का जो प्रोसेस है उस पर क्या इफेक्ट्स या इम्पैक्ट्स पड़े due in part to that regional security environment जो कि according this author inherently hostile and volatile है। फर्दर अगर देख लें तो इस बुक में ऑथर बात करते हैं कि कैसे Pakistan में एक uneven resource allocation and availability of opportunities की वजह से फेडरलिज्म और नेशनल इंटीग्रेशन का जो फिनोमिनन है वो कैसे डिस्टर्ब रहा या कैसे Pakistan अभी Pakistan yet to become a nation क्यों ऐसा हुआ, इस बुक में बात करते हैं। सिमिलरली इसी बुक में ऑथर बात करते हैं फ्यूडलिज्म और इंडस्ट्रियल जो रॉबर बैरन्स हैं उनकी वजह से कैसे Pakistan में डेमोक्रेटिक एवोल्यूशन का जो प्रोसेस है उसकी जो पेस है वो स्लो रही हुई as compare to India. Further इस बुक में ऑथर बात करते हैं कि Pakistan में जो एक अंडर डेवलपमेंट है, पुअर सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स है, उनकी वजह से कैसे the country is yet to carve a way out to become sustainable nation. Further Pakistan में आप लोगों को पता है 15 से 30 के बीच में जो यहाँ पे पॉपुलेशन है वो ऑलमोस्ट 60% है। इस, इस बुक में ऑथर बात करता है कि Pakistan की जो एक यूथफुल डायनामिज्म है या Pakistan की जो यूथफुल डेमोग्राफी है इसको चैनलाइज करने की जरूरत है, इनके पोटेंशियल को मोबिलाइज करने की जरूरत है for Pakistan sustainable economic growth. इस बारे में इस बुक में बात करते हैं ऑथर। सिमिलरली बात करते हैं कि कैसे थर्ड पावर या एक्सटर्नल पावर्स ने Pakistan की जो ज्योग्राफिक लोकेशन है उसको अपने नेशनल इंटरेस्ट एंड बेनिफिट्स के लिए यूटिलाइज किया to Pakistan detriment, resulting in Pakistan becoming prisoner of its own geography. Lastly इस बुक में बात करते हैं कि कैसे इंडिया का जो एक Pakistan के बारे में एक सेसेशनिस्ट इमेज था या है उसकी वजह से Pakistan के ऊपर क्या इफेक्ट्स पड़े और Pakistan में जो डेमोक्रेटिक इवोल्यूशन था वो क्यों स्लो रहा। सिमिलरली वो बात करते हैं कि Pakistan की जो एक मेंटेलिटी है जिसको हम कहते हैं स्ट्रेटेजिक कल्चर, या Pakistan क्यों एक गैरिजन स्टेट बना इंस्टेड ऑफ वेलफेयर स्टेट, जैसे कि Pakistan के फाउंडिंग फादर्स ने इन्विजन किया था, उसके बरक्स Pakistan क्यों एक सिक्योरिटी स्टेट बना। ये वो सारे एरियाज है जो अपनी बुक में Ian Talbot एक्सप्लेन करते हैं कंप्रीहेंसिवली।